नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ स्थितियों के संबंध में। उससे पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको यूपी ट्रिपल एस सी के परिणाम की और किसी भी भर्ती की कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं किस भर्ती की सेकंड लिस्ट आयोग बहुत जल्द जारी करेगा। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट, कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती, विज्ञापन संख्या तीन परीक्षा 2018 के संबंध में। जैसा कि आप जानते हैं कि एजीटीए भर्ती का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा हो चुका है और अब इस भर्ती का अंतिम परिणाम आना है। दोस्तों, एजीटीए की जो भर्ती है इसमें कुल दो हज़ार उनसठ पद थे और मैं आपको ये बता दूं कि इसमें सभी बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के लिए नहीं पहुंचे हैं। साढ़े चार सौ के आसपास इस भर्ती में अभी सीट खाली हैं, मतलब साढ़े चार सौ के आसपास बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने एजीटीए की भर्ती में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराया है, तो जाहिर सी बात है और लिए जाएंगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, इस बारे में सूचना ये प्राप्त हो रही है कि एजीटीए भर्ती की जो सेकंड लिस्ट है साढ़े चार सौ बच्चों की, वो जनवरी के लास्ट में आयोग की वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, कृषि प्राविधिक सहायक विज्ञापन संख्या तीन परीक्षा 2018 की जो सेकंड लिस्ट है वो आपको जनवरी में 100% देखने को मिल जाएगी, क्योंकि बच्चे बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने अपना डीवी नहीं कराया है। दो हज़ार उनसठ में से साढ़े चार सौ के आसपास बच्चे ऐसे मिले हैं जो अपना डीवी कराने नहीं पहुंचे हैं, जिनका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो चुका है। तो आयोग जनवरी के लास्ट में इसकी सेकंड लिस्ट जारी करेगा और जिनका दो या तीन नंबर से सिलेक्शन रुका हुआ है उनका इसमें लिस्ट में नाम आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर हो गई एजीटीए भर्ती के संबंध में। दो भर्तियों के संबंध में यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।